Latest updates के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
रहम नजर करो अब मोरे साईं, रहम नजर करो अब मोरे साईं। तुम बिन नहीं मुझे माँ बाप भाई, रहम नजर करो अब मोरे साईं। मैं अंधा हूँ बंदा तुम्हारा, बंदा तुम्हारा। मैं ना जानूं अल्लाह इलाही, अल्लाह इलाही। रहम नजर करो अब मोरे साईं, रहम नजर करो अब मोरे साईं।
अल्लाह मालिक।
हरे साईं हरे साईं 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 हरे हरे। जीवन क्या है, मृत्यु क्या है, और क्या है जीवन मृत्यु के अनसुलझे सवालों पर साईं बाबा का दर्शन। इस साईं दर्शन को जानने के लिए हम चलते हैं साईं बाबा पे असीम श्रद्धा रखने वाले चंडीगढ़ के सेक्टर इकतालीस बी में रहने वाले विजय गर्ग के पास।
अनंत कोटि ब्रह्मांड के नायक शिरडी पुरेश्वर साईनाथ महाराज की जय। ओम साई राम। आप कौन बोल रहे हैं?
विजय, विजय मैं हिसार से अजय बोल रहा हूँ।
ओम साई राम भैया, कैसे हैं आप?
विजय, पापा की तबीयत, कल रात से ही पापा की तबीयत अचानक बहुत खराब हो गई है, वही सांस की बीमारी।
क्या हुआ पापा को?
हमने उनको डॉक्टर रहेजा के नर्सिंग होम में एडमिट करवा दिया, लेकिन तुम फौरन हिसार आ जाओ।
ठीक है भैया, आप आप पापा का ख्याल रखना, मैं दोपहर की ट्रेन से ही निकलता हूं। हमें तो केवल तुम्हारा आसरा है साईं। रहम करो देवा, रहम करो। भैया, पापा कहाँ है माँ?
दोपहर में डॉक्टर रहेजा ने पापा को डिस्चार्ज कर दिया था, मगर जब से उनको घर लेकर आए तब से उनकी तकलीफ और भी ज्यादा बढ़ गई है।
ऐसी हालत में डॉक्टर रहेजा ने पापा को डिस्चार्ज क्यों किया?
अभी शाम को डॉक्टर रहेजा अपनी किडनी के इलाज के लिए अमेरिका जा रहे हैं, इसलिए उन्होंने।
माँ, पापा अपने कमरे में है ना?
हाँ बेटा, सुनिए जी।
भाग्यवान कहाँ हो? विजय आया कि नहीं अभी तक?
पापा।
अरे विजय बेटा, विजय आ गया बेटा तू। कोई तकलीफ तो नहीं हुई तुम्हें?
नहीं पापा, अब कैसी तबीयत है आपकी?
आ, छाती में बहुत दर्द हो रहा है बेटे, वो तेल जरा मल देना।
हाँ पापा, आप लेट जाइए, मैं मलता हूँ। रहम नजर करो साईं, तुम्हारी उधी तो रामबाण है। मेरे पापा की रक्षा करो देवा, रक्षा करो। क्या पूरे हिसार में डॉक्टर रहेजा के अलावा और कोई डॉक्टर नहीं है?
है क्यों नहीं? सुबह ही डॉक्टर रहेजा ने डॉक्टर गुप्ता से बात करवाई थी। डॉक्टर गुप्ता ने खुद कहा था कोई भी बात हो तो पापा को लेके सीधे मेरे नर्सिंग होम आ जाना।
ये आपने अब तक क्यों नहीं बताया भैया? सिस्टर, डॉक्टर गुप्ता को इन्फॉर्म कर दिया आपने?
जी हाँ, मैंने फोन कर दिया, बस आते ही होंगे।
डॉक्टर साहब
Please excuse me. Sister, Doctor Raheja की रिपोर्ट दिखाओ।
Yes sir.
पापा को क्या हुआ डॉक्टर?
देखिए हालत बहुत क्रिटिकल है। हम जानते हैं कि हम पेशेंट को बचा नहीं पाएंगे। एक पेशेंट की मौत का इंतज़ार डॉक्टर की सबसे बड़ी मजबूरी होती है, लेकिन हम इस तरह मौत का इंतज़ार भी तो नहीं कर सकते। इसलिए उनकी ज़िंदगी बचाने के लिए एक चांस लेना बहुत ज़रूरी है। मिस्टर विजय, आपके पापा कोमा में चले गए। देखिए मैं कह नहीं सकता वो कब कोमा से बाहर आएंगे और क्या होगा।
लेकिन डॉक्टर,
देखिए ऐसे वक्त में एक डॉक्टर की कोशिश से ज़्यादा भगवान की कृपा काम आती है।
हमें केवल तुम्हारा आसरा है साईं। रहम करो देवा, रहम करो। ओम साईनाथाय नमः, ओम साईनाथाय नमः, ओम साईनाथाय नमः, ओम साईनाथाय नमः।
विजय,
बाबा, बाबा,
उठो, उठो बेटा विजय, उठो।
बाबा, बाबा, मेरे पापा,
जानता हूं तुम्हारे पापा की तबीयत बहुत खराब है।
आपको उन्हें बचाना होगा साईं, बचाना होगा।
विजय बेटा, ये मोह ममता बड़ी दुखदाई होती है।
मोह से छुटकारा मिलता ही नहीं। रिश्तों की डोर इंसान को इस कदर बांध लेती है कि उसे यह भी याद नहीं रहता कि इस दुनिया में जो आया है उसका जाना और जो गया है उसका लौट कर आना निश्चित है।
ये सब ज्ञान की बड़ी बड़ी बातें हैं भगवान। मैं अज्ञानी ना तो इसे जानता हूं और ना ही जानना चाहता हूं। मुझे तो बस मुझे तो बस इन चरणों का आसरा है देवा। जब तक आप मेरे पापा को बिल्कुल ठीक नहीं कर देते, मैं इन चरणों को नहीं छोड़ूंगा देवा, नहीं छोड़ूंगा।
उठो उठो विजय बेटा। विजय, तू तो वैसी ही बात कर रहा है जैसी बरसों पहले तात्या ने की थी।
तात्या ने क्या किया था उन्होंने साईं?
बाइजा मां के मरने के बाद उनके मृत शरीर और खुद को एक कमरे में बंद कर लिया और जीवन दान के लिए मुझे पुकारने लगा।
साई, देवा तुम्हें आना होगा। देवा, देवा कहाँ हो देवा तुम? देवा मेरी मां नहीं मर सकती। साई, मेरे साई,
तात्या,
साई, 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 बाबा वो आई।
जानता हूं बाइजा मां अब इस दुनिया में नहीं रही।
नहीं देवा, नहीं, देवा को जिंदा करना होगा। मेरी मां नहीं मर सकती देवा, मेरी मां नहीं मर सकती देवा, मेरी मां नहीं मर सकती देवा, मेरी मां नहीं मर सकती देवा। उसे जिंदा करना होगा देवा, उसे जिंदा करना होगा देवा, उसे जिंदा करना होगा। देवा, वो वो सिर्फ मेरी मां नहीं, वो तुम्हारी मां भी है देवा। देवा, तात्या की आई मर सकती है लेकिन साई की मां नहीं मर सकती देवा, देवा, देवा,
तात्या, बाइजा मां फिर से जिंदा हो सकती है,
देवा।
लेकिन एक शर्त है।
कैसी शर्त देवा?
मुझे किसी ऐसे घर के चूल्हे की थोड़ी सी राख लाके दो जहां किसी की मौत न हुई हो।
साई,
तात्या, जो इस दुनिया में आया है उसे जाना ही है, फिर चाहे वो तुम्हारा साई ही क्यों ना हो पगले। इस आवागमन के चक्कर को जानते हुए भी इंसान इसे भूल जाता है।
देवा, देवा अंत समय में आई तुमसे कुछ पूछना चाहती थी। अगर इसे इसके सवाल का सही जवाब नहीं मिला तो इसकी आत्मा भटकती रहेगी। देवा, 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 इससे पूछो, इससे पूछो देवा, ये क्या पूछना चाहती थी देवा।
तात्या, पानी दो। माँ, बाइजा माँ, तुम्हारा साईं तुम्हारे चरणों के सामने खड़ा है। आंखें खोलो माँ, क्या पूछना है तुम्हें? क्या पूछना है माँ? क्या पूछना है माँ?
पूछूंगी तो सच बताओगे साईं?
तुम्हारे साईं को झूठ बोलना तुमने सिखाया ही नहीं माँ।
मैंने तुम्हारे हर रूप देखे हैं साईं, फकीर, द्वारकाधीश, आशुतोष शिव भी और विनायक गणेश भी। लेकिन तुम कौन हो? किसके अवतार हो? क्या है तुम्हारी असलियत साईं?
सिर्फ और सिर्फ एक फकीर, जिसे जिसने जिस नाम से चाहा पुकार लिया, और ये फकीर उसी नाम से प्रसन्न हो गया। बाकी इस चोले का धर्म और मजहब सिर्फ एक है, इंसानियत, मानवता।
साई, अगले जन्म में तुम मुझे मिलोगे ना?
मां के बगैर बेटे का जन्म कैसे हो सकता है मां?
वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णानि अन्यानि संयाति नवानि देहि। तो मुझे क्या करना चाहिए देवा?
बेटा, उस बाप के सुख की कल्पना ही नहीं कर सकते जिसके बेटे लायक हो। तुम और तुम्हारे भाई को पाकर तुम्हारे पापा ने जिंदगी में बहुत सुख उठाया है। अब उनके आखिरी वक्त में उन्हें सुखपूर्वक मृत्यु का स्वागत करने दो।
मैं समझ गया देवा, समझ गया।
और हां, तुम्हारे पापा को श्रीमद् भगवद गीता में बहुत निष्ठा है। उन्हें गीता के दूसरे अध्याय सांख्य योग का पाठ जरूर सुनाना। भगवान कृष्ण भला करेंगे।
आप होश में था मिस्टर गर्ग? आप जानते हैं आप क्या कह रहे हैं?
जी डॉक्टर, मैं जो कुछ भी कह रहा हूं वो पूरे होशो हवास में कह रहा हूं।
ये ठीक है कि वो आपके पापा हैं, लेकिन इस वक्त वो मेरे भी पेशेंट हैं और मैं अपने पेशेंट को इस तरह मौत के मुंह में नहीं धकेल सकता हूं।
हर बात का मतलब सोच समझकर ही मैंने आपसे पापा को वेंटिलेटर से उतारने को कहा है।
मैंने आप जैसा बेटा नहीं देखा जो अपने बाप को मौत के मुंह में धकेल रहा है।
डॉक्टर गुप्ता, मेरे पापा बहुत सुख और शांति से जिए हैं। Let him die in peace.
ठीक है, जैसी आपकी मर्जी।
न जायते म्रियते वा कदाचिन् नायं भूत्वा भविता वा न भूयः, अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणो न हन्यते हन्यमाने शरीरे। अर्जुन के मोह का अंत करने के लिए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, ये आत्मा ना तो किसी काल में जन्मता है और ना ही मरता है। ये आत्मा अजन्मा, नित्य शाश्वत और पुरातन है। शरीर का नाश हो जाने पर भी इसका नाश नहीं होता। नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः, न चैनम क्लेदन्त्यापो न शोषयति मारुतः। इस आत्मा को शस्त्र काट नहीं सकता, अग्नि इसे जला नहीं सकती, जल इसे गीला नहीं कर सकता और वायु इसे सुखा नहीं सकती। जातस्य हि ध्रुवो मृत्यु ध्रुवम जन्म मृतस्य च।
बेटा विजय, तेरे जैसा पुत्र पाकर मेरा तो जीवन सफल हो गया। तेरे कारण मुझे आवागमन की चक्र से मुक्ति मिल गई। देख बेटा, साईनाथ स्वयं मुझे लेने पधारे।
हरे साईं हरे साईं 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 हरे हरे, हरे साईं हरे साईं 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 हरे हरे।
क्या हुआ विजय?
पापा को मुक्ति मिल गई भैया, अब तो केवल शरीर है, आत्मा तो परब्रह्म परमेश्वर साईनाथ महाराज में विलीन हो गई।
कितना सच कहा था साईं बाबा ने। उनके चोले का धर्म और मजहब सिर्फ इंसानियत और मानवता है, जिसका पालन वो आज भी अपनी मां समाधि के बाद लगातार कर रहे हैं। आप, आपके परिवार या अड़ोस पड़ोस में ऐसे किसी भी साईं भक्त के साथ साईं की कृपा हुई हो तो हमें तुरंत लिख भेजिए। हम उस कृपा को इस धारावाहिक में शूट करके आपको प्रस्तुत करेंगे।
Shirdi Sai Baba foundation, post box number एक सात पाँच एक सात, मोतीलाल नगर नंबर एक, गोरेगांव पश्चिम, मुंबई चार शून्य शून्य एक शून्य चार। Visit to join us W W W dot Shirdi Sai Baba foundation dot com.
मैं अंधा हूँ बंदा तुम्हारा, बंदा तुम्हारा, मैं ना जानूं अल्लाह इलाही, अल्लाह इलाही। रहम नजर करो अब मोर सारे।